नमस्ते जी, Dhairyawan Healing Science से मैं हूं Dhairyawan, आपका अपना हीलिंग मास्टर। दोस्तों, क्लियर क्वार्ट्ज स्फटिक, इसकी चर्चा बहुत बार हुई है, बहुत सारे सवाल आए हैं आपके, बहुत कुछ जानना चाहते हैं आप, तो आपके बहुत सारे प्रश्नों के उत्तर इस वीडियो में क्लियर क्वार्ट्ज को लेकर मिल जाएंगे, स्फटिक को लेकर मिल जाएंगे। सबसे पहले जो लोग स्फटिक नहीं जानते, क्लियर क्वार्ट्ज नहीं जानते, उनको मैं बता दूं, क्लियर क्वार्ट्ज जो होता है एक घटक है, एक क्रिस्टल है जो हिमालय में मिलता है। हिमालय में बर्फ़ जब हज़ारों सालों से जमे हुए जो बर्फ़ हैं, सैकड़ों सालों में वो बर्फ़ पत्थर बन जाते हैं। तो वो जो पत्थर है, मतलब वहाँ पहाड़ हैं क्वार्ट्स के, तो वो पहाड़ के जो पत्थर है के उनके जो टुकड़े हैं, जो क्रिस्टल्स के रूप में हम हीलर्स को मिलते हैं। हीलर्स तक तो बात की बात है, पहले आप ये समझो कि जो हमारे घड़ी होते हैं, जो भी डायल वॉच होते हैं जिसमें कांटे लगे होते हैं, पहले के सभी डायल वॉचेस में और अभी के भी मैक्सिमम डायल वॉचेस में क्वार्ट्स लगा होता है और उसमें क्वार्ट्स लिखा भी होता है। आप देखेंगे क्वार्ट्स उसमें मेंशन किया होता है। तो वो क्वार्ट्स क्यों होता है? वाइब्रेट करने के लिए, कि घड़ी की सेल की ऊर्जा को क्वार्ट्स में डाला जाता है, देन क्वार्ट्स वाइब्रेट होता है जिससे घड़ी चलती है। तो इसका साफ मतलब ये है कि किसी प्रकार की ऊर्जा को, कैसी भी ऊर्जा को क्वार्ट्स अपने अंदर धारण कर सकता है और उसके द्वारा वो वाइब्रेट होता है। तो अब आप समझ पाए कि स्फटिक एक बैटरी की तरह है जो ऊर्जा को अपने अंदर खींच लेता है और उसके साथ वाइब्रेट होता है। अब आप समझिए कि हम हीलर्स इसका उपयोग कैसे करते हैं। जब हम किसी की हीलिंग करते हैं तो हम क्वार्ट्स का प्रयोग करते हैं, जब हम crystalgrid बनाते हैं तो क्वार्ट्स का प्रयोग करते हैं। हीलिंग में क्वार्ट्स से ज़्यादा बेहतर सेवन चक्रा क्रिस्टल्स को मैं मानता हूँ, क्योंकि उसमें सात अलग-अलग क्रिस्टल्स लगे हुए हैं। क्वार्ट्स में केवल एक क्रिस्टल है, सेवन चक्रा पेंसिल में अलग-अलग क्रिस्टल्स हैं, लेकिन क्वार्ट्स का प्रयोग स्पेसिफिक हीलिंग में सिर्फ क्वार्ट्स का ही प्रयोग होता है, जो कि एक हीलर धीरे-धीरे सीखता है अपने कोर्सेज में। जब वो reiki healing सीख रहा होता है, करुणा हीलिंग सीख रहा होता है, लामा फेरा सीख रहा होता है, तो ये तो खैर अलग है। लेकिन अब समझिए कि क्वार्ट्स का प्रयोग crystalgrid बनाने में भी होता है। मतलब जब हम मनी बॉक्स बना रहे हैं क्वार्ट्स का प्रयोग होगा, crystalgrid बना रहे हैं किसी की हीलिंग के लिए क्वार्ट्स का प्रयोग होगा। क्वार्ट्स की माला, स्फटिक की माला जाप करने के लिए बहुत उपयोगी है। crystal, crystal के ब्रेसलेट्स, क्वार्ट्स के ब्रेसलेट आपको हमेशा ऊर्जावान बनाए रखते हैं। आप ये मान लीजिए चौकुरे, जो कि रेकी का पहला सिंबल है, शक्ति का सिंबल है, चौकुरे और क्वार्ट्स आपस में एक जैसे हैं। मतलब कि चौकुरे का ही फिजिकल फॉर्म क्वार्ट्स है।
क्लियर क्वार्ट्स है, सफ़ेद रंग की ऊर्जा होती है और क्वार्ट्स की पहचान भी ऐसे ही हम करते हैं। क्वार्ट्स की माला को आप देखेंगे, क्वार्ट्स या हिमशिला को हम देखेंगे या उसके शिवलिंग को हम देखेंगे तो उसमें समझ में आएगा कि कांच जो होता है क्लियर होता है, साफ होता है, लेकिन जो क्वार्ट्स होता है अंदर में उसके बादल जैसे होते हैं, धुंधला सा होता है। कांच को आपस में आप रगड़ेंगे तो चिंगारी नहीं निकलेगी, लेकिन वहीं अगर आप क्वार्ट्स को आपस में घिसेंगे तो चिंगारी निकलेगी। मैंने अपने एक इंस्टाग्राम के वीडियो में मैंने दिखाया भी था कि क्वार्ट्स को आपस में घिस करके कैसे उससे चिंगारी निकल रही है। तो ये पहचान। अच्छा, अब ये समझने वाली बात है कि आपको ये लगेगा कि क्वार्ट्स जो है बहुत महंगा आता होगा, कि ऐसा हिमालय का पत्थर नहीं बेटा, उसको वहाँ से लाने का ही खर्च है। बाकी हिमालय में तो पहाड़ पड़े हुए हैं क्वार्ट्स के, तो ये बहुत ही सस्ता होता है। इसे वहाँ से लाने का ट्रांसपोर्टिंग और कोई गुरु या कोई हीलर आपको चार्ज करके देता है, अपनी ऊर्जा से उसे चार्ज करके देता है, अपने सिंबल से उसे चार्ज करके देता है, तो उसकी जो एनर्जी एक्सचेंज है उसे ही मिला करके ही उसकी कीमत होती है। अदरवाइज़ क्लियर क्वार्ट्स, स्फटिक की माला या ब्रेसलेट या कोई भी घटक जो भी आप उससे बना कर रखना चाहते हैं अपने पास, बहुत सस्ता होता है। क्लियर क्वार्ट्स के बारे में एक बात और जान लीजिए कि ये बहुत ठंडे तासीर का होता है। तो जब कोई योगी या कोई हीलर जब ध्यान साधना कर रहा है, हीलिंग प्रैक्टिस कर रहा है, तो उसका जब शरीर गर्म हो जाता है, बहुत ऊर्जा निकलने लगती है, तो क्लियर क्वार्ट्स की जो माला है वो सारी ऊर्जा को, सारी वाइब्रेशन को अपने अंदर सोख लेता है। इसी के विपरीत आप कुछ नहीं कर रहे हैं और यूं ही उसे पहनकर घूम रहे हैं तो वो इतने ठंडी तासीर का होता है कि आपको सर्दी ज़ुकाम लग जाएगा, आपको कफ आ जाएगा। तो ठंड का मौसम है, अगर अभी क्लियर क्वार्ट्स आप धारण करते हैं तो दिन में दो तीन घंटे से ज़्यादा धारण मत करना, वो भी सूर्य की उपस्थिति में धारण करना। रात के समय पहन के मत सोना, उसे उतार कर अपने तकिए के नीचे रख के सो सकते हैं, मंदिर में रख के सो सकते हैं, अपने पूजन स्थली में रख के सो सकते हैं, किसी पवित्र जगह में रख के सो सकते हैं, घर के पूर्व दिशा में किसी हरे कपड़े के ऊपर रख के इसे रख सकते हैं, जिससे आपकी सारी ऊर्जा जो है उसमें वैसी की वैसी रहे। आप बस आप ये समझ लीजिए बेटा कि अगर आप उसमें ध्यान कर रहे हैं, जप कर रहे हैं, हाथों में लेकर ध्यान कर रहे हैं या जप कर रहे हैं या हवन कर रहे हैं या हीलिंग प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो ये सारी ऊर्जा जो हमारे शरीर से बाहर निकल रही होती है, हमारे ऑरा से बाहर निकल रही है, हमारे मैग्नेटिक फील्ड से आप बिल्कुल ऊष्मा की तरह बाहर निकल रही होती है, जैसे कि दिए से जो लौ से जो रोशनी निकल रही होती है ना, तो ऊर्जा भी बाहर निकल रही होती है, वो मैक्सिमम ऊर्जा को वो अपने अंदर खींच लेता है। मतलब कि वो एक बैटरी की तरह काम करता है। जैसा कि मैं हमेशा बताता हूँ, पत्थरों में, क्रिस्टल्स में अपनी ऊर्जा नहीं होती, वो उस ऊर्जा को धारण करने के लिए सज्ज होता है, तैयार होता है। उसके लिए उसकी बनावट ही कुछ ऐसी है, प्रकृति ने उसे बनाया ही कुछ ऐसा है कि ये अपने अपने कार्य के लिए, ऊर्जा को धारण करने के लिए बने होते हैं। कि कोई स्वाधिष्ठान की ऊर्जा को धारण करता है, कोई मूलाधार की ऊर्जा को धारण करता है, आज्ञा चक्र की, तो कोई सहस्त्रार चक्र की ऊर्जा को धारण करता है। तो अलग-अलग क्रिस्टल्स, वैसे ज्योतिष शास्त्र में भी अलग-अलग ग्रहों के लिए अलग-अलग क्रिस्टल्स हैं, ये उनकी ऊर्जा को धारण करते हैं। तो ये क्लियर क्वार्ट्ज की क्षमता है कि आपकी कोई भी ऊर्जा जो आपके अंदर से निकल रही है उसे धारण कर लेता है। इसीलिए हम इसके लिए साफ मना करते हैं कि इसे पहन करके शमशान ना जाएं, किसी ऐसी बुरे जगह पे ना जाएं, बुरे कर्म ना करें, बुरे विचार ना बनाएं। तो जब बहुत बुरे विचार आ रहे हैं, बहुत ख़राब विचार हैं, उसको उतार करके रख दें और फिर उस विचार को करें। वैसे तो नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर आप ख़राब वाइब्रेशन में हैं, ख़राब विचारों से घिरे हुए हैं, ख़राब क्रम कर्म कर रहे हैं, गलत काम कर रहे हैं, तो उसे निकाल दें ताकि वो सारी ऊर्जा उसमें ना आ जाए। कभी आपको ऐसा लगता है कि आपकी क्लियर क्वार्ट्ज में ख़राब ऊर्जा आ गई है, आपने ऐसा काम किया जिससे ये ऊर्जा आ गई है, तो उससे कुछ नहीं करना है, उसे केवल पानी में डुबा करके कुछ समय रख देना है, एक डेढ़ घंटे रख देना है, वो सारी ऊर्जा पानी सोख लेगा। पानी भी ऊर्जा को सोखने का ही काम करता है, ये हम सभी जानते हैं। विचारों को, ऊर्जा को, डेटास को अपने अंदर खींच लेता है पानी। तो ये इसका एक प्रयोग है। दूसरा एक और बात कि जब भी हम जाप करेंगे, निकाल के रखना होगा, तो एक तरीका ये हो सकता है कि लोटा लें, लोटे में क्वार्ट्स को रख दें, मतलब लोटा लें, लोटे में पानी रखें, पानी में एक ढक्कन रख कर क्वार्ट्स को रख दें। तो वो क्या होगा कि क्वार्ट्स से भी जो थोड़ी बहुत ऊर्जा बाहर निकल रही है, थोड़ी बहुत, क्योंकि आप ऊर्जा को कैद करके नहीं रख सकते, बहुत लंबे समय तक ऊर्जा को किसी एक फॉर्म में कैद करके नहीं रख सकते, वो डिस्चार्ज होगा ही होगा, धीरे धीरे रिस रिस के बाहर जाएगा ही जाएगा। तो वो जो ऊर्जा निकलेगी वो बाहर निकल के पानी में आ जाएगी। तो उस पानी को जब आप पिएंगे या उससे नहाएंगे या उसे घर में छिड़काव करेंगे, जो भी करेंगे, वो ऊर्जा फिर से आपके भीतर आ जाएगी। मतलब कहने का मतलब ये है कि आपने दूध निकाला, दूध को ख़राब ना हो जाए बोल के आपने दही जमाया, दही ख़राब ना हो जाए बोल के उसका मक्खन निकाला, मक्खन ख़राब ना हो जाए बोल के उससे घी निकाला और घी का भी आपने प्रयोग किया। मतलब घी, दूध का आखिरी घटक भी आपके ही घर में प्रयोग हो रहा है। दूध तो सुबह तक ख़राब हो जाएगा, शाम तक ख़राब हो जाएगा, लेकिन घी कई महीनों तक चलता है। तो ये कुछ तरीके हैं जिससे हम क्लियर क्वार्ट्ज को अपने जीवन में रखते हैं और उसका पूरा लाभ उठाते हैं। अपने जप, तप, हवन, अपने हीलिंग प्रैक्टिस, अपने सेवन चक्रा प्रैक्टिस, अपनी ध्यान धारणा और समाधि, इन सभी का जो अभ्यास करते हैं तो क्लियर क्वार्ट्ज उसकी सारी ऊर्जा को अपने अंदर खींच के अपने अंदर धारण करके रखता है। और अगली बार जब आप ध्यान के लिए बैठ रहे होते हैं तो उस माला के ज़रिए, उस क्रिस्टल के ज़रिए, उस ब्रेसलेट के ज़रिए वही ऊर्जा आपको फिर से वापस मिलती है, क्योंकि अब आपके पास वो ऊर्जा नहीं है, तो उससे आप उस ऊर्जा को खींच पाएंगे। अपने Energy का एक कॉन्सेप्ट ही, जिस तरफ ज़्यादा ऊर्जा है और जिस तरफ कम ऊर्जा है, तो ज़्यादा ऊर्जा वाली जगह से ऊर्जा कम ऊर्जा वाली जगह पे बहती है ताकि वो दोनों बराबर हो सके। और इसीलिए ही हमें यौगिक साइंस में ये मना किया जाता है कि किसी से हाथ ना मिलाएं, किसी को अपने चरण स्पर्श ना करने दें, किसी से यूं ही फिजिकल टच ना करें जिससे आपकी हाई वाइब्रेशन उनकी तरफ ट्रांसमिट हो जाए। तो ये सारी बातें थी क्लियर क्वार्ट्ज को लेकर के, स्फटिक को लेकर के, जिसे आपको सीखना चाहिए, समझना चाहिए। आप इसे बहुत तरीके से प्रयोग कर सकते हैं और इसका प्रयोग करना ही चाहिए। व्यापार स्थल में, घर में, पूजन स्थल में, ध्यान कक्ष में इसे रखें और इसका प्रयोग करें, धारण करें, इसका प्रयोग करें और जीवन में ध्यान के मार्ग में, स्पिरिचुअल मार्ग में आपको आगे बढ़ने में ये बहुत सहायता करेगा। आशा करता हूँ ये अध्याय आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं आने वाले अध्यायों में, तब तक के लिए नमस्ते जी।